फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सेव टमाटर की सब्ज़ी। बहुत ही बढ़िया वाली सब्ज़ी बनाएंगे और कम समय में बनाएंगे। सबसे पहले तो मैंने दो प्याज लिए हैं मीडियम साइज़ के, दो टमाटर मीडियम साइज़ के और दो हरी मिर्च ली है। ये कम तीखी वाली हरी मिर्च है, बहुत ज़्यादा तीखी वाली नहीं है। तीखा आपके हिसाब से आप रख सकते हैं। तो लाल मिर्च का भी हम इस्तेमाल करने वाले हैं। प्याज टमाटर को हमें बारीक चॉप करके लेना है, या तो आप टमाटर का प्यूरी भी बना के ले सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, इसी में हम थोड़ा सा घी भी डालेंगे। या तो आप पूरी सब्ज़ी आप घी में भी बना सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो। तो अभी मैंने ऑयल का भी इस्तेमाल कर लिया है और घी का भी इस्तेमाल कर लिया है। इसमें अभी मैंने सरसों के दाने डाल दिए हैं। सरसों होने के बाद इसमें थोड़ा सा जीरा डालना है। जीरा भी हमारा हो चुका है, तो अभी हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देते हैं। तो बस हरी मिर्च को थोड़ा सा भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। तो प्याज को मैंने चॉपर में चॉप कर लिया था, इसलिए ये बहुत ही अच्छा सा बारीक प्याज मैंने काट लिया है। तो जितना हो सके उतना आपको प्याज को बारीक चॉप करके ही लेना है, या तो चॉपर में चला के आप ले सकते हैं। तो बस अभी प्याज को हमें सुनहरा होने तक इसको अभी भून लेना है अच्छे से। और इसमें थोड़ा सा हम हींग भी डाल देते हैं। तो सेव की सब्ज़ी बना रहे हैं, इसलिए हमने इसमें थोड़ा सा हींग भी डाल दिया है, पेट के लिए अच्छा होता है और स्वाद भी बढ़िया आता है। तो बस अभी ये प्याज मैं अच्छे से भून रही हूँ। इसमें अभी मैं थोड़ा सा नमक भी डाल देती हूँ, तो प्याज जल्दी से हमारा भून जाएगा। तो देखिए अभी मैंने ये प्याज अच्छे से भून लिया। आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा गोल्डन हो चुका है। इतना आपको इसको भून लेना है। इसी में अभी हम थोड़ा सा जिंजर गार्लिक भी डाल देते हैं। तो ये चम्मच जो मेरे पास है वो छोटा वाला है, इसलिए मैंने एक चम्मच इसमें जिंजर गार्लिक डाल दिया है। तो बस जिंजर गार्लिक को भी अच्छे से हमें भून लेना है, इसे कच्चा नहीं रखना है। और ये टमाटर मैंने चॉप कर लिए हैं, ये चॉपर जो होता है उसमें मैं मैंने टमाटर को चॉप कर लिया है। या तो थोड़ा सा मिक्सी में भी आप चलाकर इसको प्यूरी बना के आप ले सकते हैं। तो बस अभी ये टमाटर भी पूरा गलने तक, इसका पूरा पानी हो जाए इतना हमें इसे भून लेना है। टमाटर प्याज जितना हम अच्छे से भूनेंगे उतनी ही सब्ज़ी हमारी बढ़िया बनेगी।
तो देखिए अभी ये प्याज टमाटर अच्छे से मैंने भून लिया। इसके बाद मैंने थोड़ी सी इसमें हल्दी डाल दी है, थोड़ा सा जीरा पाउडर डालना है, धनिया पाउडर एक चम्मच और थोड़ा सा गरम मसाला। तो ये घर का बना गरम मसाला है इसलिए मैंने थोड़ा सा डाल दिया है। और कश्मीरी लाल मिर्च डाली है मैंने एक चम्मच। तो मिर्च आपके हिसाब से, आपको जैसे तीखा पसंद हो उस हिसाब से आप ले लीजिए। तो सारे मसाले हमें अच्छे से भून लेने हैं। तो बस अभी देखिए मैंने ये मसाला भी अच्छे से भून लिया है। तो आधा चम्मच ये मैंने किचन किंग मसाला इसमें डाल दिया है। अगर घर में हो किचन किंग मसाला तो डाल दीजिए, नहीं डालेंगे तो भी चलेगा। तो बस अभी ये ढाबा स्टाइल जैसे बनाते हैं वैसे ही मैं बना रही हूँ, इसीलिए मैंने इसमें किचन किंग मसाला भी डाल दिया है। और दो चम्मच मैंने ये दही लिया था, तो दही फ्रेश वाला लेना, खट्टा वाला दही का इस्तेमाल मत कीजिए। फ्रेश वाला दही दो चम्मच लिया था और उसे मैंने अच्छे से फेंट लिया। उसके बाद मैंने अभी इसमें डाल दिया है। तो दही हमारा खट्टा अगर हो तो सब्ज़ी भी खट्टी लगेगी, इसीलिए आपको दही को फ्रेश लेना है। मसाले दही मैंने अच्छे से भून लिए। दही को पहले आ, मसालों में अच्छे से भूनना है और उसके बाद ही इसमें पानी डालना है डालना है। तो बस अभी थोड़ा सा मैंने इसमें पानी डाल दिया। इस मसाले को अच्छे से हमें पकाना है, इसीलिए मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। अभी हम इसमें ढक्कन लगा के इस मसाले को पका लेंगे। इसमें से ऑयल छूटने लगेगा, इतना हमें इसे पकाना है कम आंच पे। तो देखिए अभी ढक्कन लगा के मैंने इसे कम आंच पे पका लिया। इसमें ऑयल भी दिख रहा है और मसाला भी हमारा अच्छे से पक चुका है। तो देखिए ये कितनी अच्छी ग्रेवी बनी है। तो मसाले को हम जितना अच्छे से भूनते हैं उसी तरह से उसी मतलब स्वाद में हमारी सब्ज़ी अच्छी बनती है। तो थोड़ा सा इसमें दूध भी डालना है। तो ये ढाबा स्टाइल सेव टमाटर की सब्ज़ी है, इसलिए मैंने अभी जो उनका तरीका होता है उसी तरीके से मैंने आपको ये दिखाया है। तो बस थोड़ा सा दूध डालने के बाद इसको भी हमें अच्छे से पकाना है। तो देखिए ये मसाला अच्छे से पक चुका है। इसमें थोड़ी सी शक शक्कर डालनी है, अगर आपको पसंद हो तो डाल दीजिए, वरना आपको पसंद नहीं है तो मत डालिए। थोड़ी सी शक्कर डाली है, बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है। और ये थोड़ा सा केचप है, तो ये मैंने अभी थोड़ा सा मतलब आधा चम्मच जितना ही मैंने टोमेटो केचप इसमें डाल दिया है। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है वरना ये खट्टा खट्टा हो सकता है। तो हमने टमाटर भी डाला था और दही भी डाला था, इसकी वजह से टमाटर सॉस अगर आप बहुत ज़्यादा इसमें डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा खट्टा हो जाएगा। तो अभी टमाटर सॉस डालने के बाद मैंने थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद अभी इस आ, हमें इस ग्रेवी को पका लेना है।
तो अभी ये पानी मैंने इसमें डाल दिया है। जैसे आपको सब्ज़ी गाढ़ी या पतली चाहिए वैसे आप बना सकते हैं। तो थोड़ा सा मैंने इसे मीडियम ही रखा है, बहुत ज़्यादा इसको गाढ़ा या पतला नहीं किया है। तो बस अभी इसे भी ढक्कन लगा के मैंने पका लिया और फिर उसके बाद ये हमारी ग्रेवी बन के रेडी हो चुकी है। अच्छे से ये पक चुका है और बहुत ही अच्छी खुशबू इसमें से आ रही है। देखिए ये बहुत ही अच्छा अभी पक चुका है और इसे में अभी ये कसूरी मेथी भी डाल देते हैं। तो हाथों पे थोड़ा सा क्रश करके इसमें कसूरी मेथी डालनी है। और ये टमाटर टमाटर के बड़े बड़े मैंने ये क्यूब काट लिए हैं, इसके अंदर मैंने डाल लिए। अच्छा दिखता है तो जैसे ढाबा स्टाइल ढाबा में जैसे बनाते हैं उसी तरीके से मैं बता रही हूँ। और इसके अंदर अभी हम यह हरा धनिया भी डाल देते हैं बारीक कटा हुआ। तो देखिए ये ग्रेवी हमारे अच्छे से पक चुकी है। सेव डालने के बाद हमें इसे बहुत ज़्यादा पकाते नहीं है, इसलिए इसे पहले ही बहुत अच्छे से पकाना होता है, उसके बाद फिर हम इसमें सेव डालते हैं। तो देखिए हमारी जो ग्रेवी है बन के रेडी हो चुकी है और ये मैंने तीखी वाली सेव ली है, जैसे भी आपको सेव पसंद है वैसे आप ले सकते हैं। ये मीडियम साइज़ वाली सेव ली है, बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है। तो जैसे और सेव टमाटर की जो सेव होती है वो भी अलग से आपको मिल जाएगी, वैसे भी आप बना सकते हैं। तो मुझे अभी ये तीखी वाली सेव मिल गई तो मैंने इससे ये सब्ज़ी बना ली है। और सेव डालने के बाद बस दो मिनट के लिए इसे हमें इस ग्रेवी में पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है वरना ये सेव बहुत ज़्यादा मैश हो जाएगी। जब भी हम खाना चाहते हैं तभी आप इसे दो मिनट के अंदर बस दो मिनट के लिए इसमें डालना है, ढक्कन लगा के इसको दो मिनट के लिए रखना है। उसके बाद फिर आपको ये खाने के लिए मिल जाएगी, मतलब रेडी हो जाएगा ये सब्ज़ी। तो देखिए ये सेव बहुत ज़्यादा मतलब गीली गीली सी भी नहीं हुई है, अच्छे से ये सेव साबुत है, वरना कभी-कभी सेव पूरी गल जाती है ग्रेवी में। तो ये सेव अभी आप देख सकते हैं ये साबुत ही है, इसीलिए इसको ज़्यादा पकाना नहीं है, बस दो मिनट के लिए ही इसको पका के फिर ढक्कन लगा के इसको रखना है। और ये सेव टमाटर की सब्ज़ी हमारे बन के रेडी हो चुकी है। ढाबा स्टाइल मैंने आपको दिखाई है, इसको आप ज़रूर बनाइए, बहुत ही बढ़िया स्वाद में होती है, बहुत ही अच्छी लगती है। तो इसे आप ज़रूर बनाइए और पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और इसे आप ज़रूर बना के देखिए।